हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जूनियर अस्सिस्टेंट एग्जाम, जैसा कि आप लोग जानते हैं, 24 तारीख को प्रस्तावित है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा। और हमारा इस एग्जाम को लेकर के जो है काफ़ी ज़्यादा इस पर हमने फोकस भी किया था Rahul WiFi Study चैनल ने, और आपको लगातार जो है प्रैक्टिस सेट अवेलेबल भी करवाया गया था जो Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से। आपको हिंदी के साथ साथ आपको सामान्य अध्ययन के कुछ महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट ऑलमोस्ट 20 से ऊपर जो है आपके प्रैक्टिस सेट जो अवेलेबल आपको हैं। अगर आपको वो प्रैक्टिस सेट चाहिए देखने हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रैक्टिस सेट हैं। साथ में अगर आप उत्तर प्रदेश जीके और डेली करेंट अफ़ेयर्स के क्वेश्चन आपको चाहिए तो वो KHABRI APP पर, वहाँ KHABRI APP आप लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, उसको भी आप जो है KHABRI APP अपने मोबाइल हैंडसेट में डाउनलोड डाउनलोड करें। और KHABRI APP पर Rahul WiFi Study आप चैनल को सर्च करिए, वहाँ हमें फॉलो करिए और लगातार उत्तर प्रदेश जीके और डेली करंट अफेयर सुबह सात बजे, शाम को सात बजे हमारे दो वीडियो जो ऑडियो जो है अपलोड किए जाते हैं, वहाँ से भी जानकारी आप ले सकते हैं। अब बड़ी चीज़ है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग एग्जाम जो 24 तारीख को है, हमारा ये लास्ट है प्रैक्टिस सेट आपके लिए, पूरे 90 मिनट का ये प्रैक्टिस सेट है, हिंदी का, रीजनिंग का और आपके जनरल स्टडी का, यानी तीनों सेक्शन के 130 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं। निश्चित तौर पर मैं आशा करता हूं इस जो है वीडियो को आप सभी क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करेंगे और अच्छा जो है अपना जो है एग्जाम में भी जो है अपना करके आएंगे। इस उम्मीद के साथ मैं अब प्रैक्टिस सेट की पूरी पूरी यहीं पे सीरीज जो जूनियर अस्सिस्टेंट एग्जाम के लिए अब द एंड करता हूं, है ना। तो ठीक है, अब आप लोग अपनी तैयारी मिलाइए, मात्र दो दिन आपके पास बचे हुए हैं। आज आपका जो है 21 तारीख हो चुका है, 22 और 23 तारीख बचे हैं, 24 तारीख को आपका एग्जाम है। अब खबरें ये भी हैं कि एग्जाम पोस्टपोन को लेकर के, लेकिन अभी मैं इसके संबंध में कोई कुछ कह पाना जल्दीबाजी समझता हूं। एग्जाम को पोस्टपोन होने की अभी कहीं किसी प्रकार की कोई खबर नहीं है, तो आप अपनी तैयारी करिए, ठीक है। चलिए अब हम शुरू करते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन जो हिंदी से शुरू करेंगे, उसके बाद रीजनिंग होगा, उसके बाद आपका जो है सामान्य अध्ययन होगा। तो चलिए लेते हैं एक एक क्वेश्चन का पूरा पूरा जवाब हम और आप मिलकर। ओके, चलिए बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है फ्रेंड, हिंदी प्रज्ञान और लेखन योग्यता के संबंध में, है ना। तो पूरे पूरे 130 क्वेश्चन आपको सॉल्व कराए जाएंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन, हिंदी प्रज्ञान एवं लेखन, पहला सेक्शन आपका यहीं से शुरू होगा, हिंदी होगा, उसके बाद आपका रीजनिंग होगा, फिर क्या होगा आपका सामान्य अध्ययन होगा, है ना। चलिए, तो पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है?
आपको बताना है। तो पहला जो क्वेश्चन है आपका, मैंने बताया ना कि किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है। अब आपके पास चार ऑप्शन है, बिहारी, बंगाली, मराठी या फिर उड़िया। तो राइट आंसर इसका क्या है फ्रेंड्स, देखिए और बताइए। तो वो आपकी मराठी है, है ना। Option number C is the right answer. आधुनिक भाषा, भारतीय भाषा जो है मराठी जो है, इसका विकास मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है, बल्कि महाराष्ट्रीय अपभ्रंश से हुआ है, है ना, महाराष्ट्रीय अपभ्रंश से हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अशुद्ध वर्तनी इसमें से कौन है ये आपको बताना है। तीन तो शुद्ध है, एक सही नहीं है, वो आपको बताना है इसमें क्या होगा। तो क्या होगा फ्रेंड्स, नभमंडल। नभमंडल जो है ये अशुद्ध वर्तनी है, इसका शुद्ध रूप क्या होगा, नभोमंडल होता है, नभोमंडल। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, सूर्योदय का संधि विच्छेद कीजिए। सूर्योदय का संधि विच्छेद, तो सूर्य का संधि विच्छेद क्या होगा, सूर्य प्लस उदय, सूर्य प्लस उदय, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, यण संध है। अगला क्वेश्चन, चा वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? चा वर्ग का उच्चारण मुख के किस भाग से होता है? यहां बता दूं, यहां आपका गुण संध होगा, है ना, गुण संध होगा। अगला क्वेश्चन है कि चा वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? तो किस भाग से होता है? का कंठभ होता है, चा जो होता है तालव्य होता है, आपको पता होना चाहिए। तो क्या है, option number A is the right answer. Okay, चलिए अगला क्वेश्चन, आधा द प्लस आ प्लस आधा का प्लस आधा स मूर्धन्य सा प्लस आ, इन ध्वनियों से मिलकर बना शब्द है। अब क्या है ये आपको बताना है, क्या है सोचिए बताइए, क्या है? दक्ष, है ना, दक्ष है। ये पूरा अगर जोड़ दिया इसका क्या मतलब होगा, मिलकर जो ध्वनियां दक्ष होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गायक में कौन सी संध है? गायक में कौन सी संध है? तो गायक का क्या होगा, संधि विच्छेद पहले कर लें, गय प्लस अक, है ना, औ का मात्रा है प्लस आ है, तो कौन सी संधि इसमें होगी बताइए?
क्या होगा इसमें? जी हाँ, जो सोच रहे हैं वही है, अयाद संध है, है ना, अयाद संध है। ओ प्लस आ हो, औ प्लस औ हो, ए प्लस आ हो या ई हो, कुछ भी हो, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा? अयाद संध। Option number B is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। अब शुद्ध तरीके से इसमें क्या लिखा हुआ है ये आपको बताना। तीन गलत है, एक आपका सही है, तो सही क्या होना चाहिए, क्या है वो बताइए। तो सही देख सकते हैं हस्ताक्षेप, ये भी गलत है। निरोग है ना, निरोग ये भी, अछोड़ी यानी निष्पक्ष जो है ये सही लिखा हुआ है, है ना, निष्पक्ष जो है वो सही लिखा हुआ है। अगर हस्तक्षेप की बात करते हैं तो कैसे लिखा जाता है? हा आधा सा हस्तक्षेप, ओके। वहीं अगर बात कर लें निरोग की तो बड़ी की मात्रा लगता है ना पे, इस तरीके से लिखा जाता है निरोग, है ना। वहीं अछोड़ी की अगर बात कर लिया जाए तो अछोड़ी कैसे लिखा जाएगा? आ छौहिड़ी, है ना, अछौड़ी। चलिए अगला क्वेश्चन, वा का उच्चारण स्थान क्या है? वा का उच्चारण स्थान क्या है? क्या है? दंतोष्ठ है। वा का दंतोष्ठ है। ये ऊपर जाता है जैसे वाह, यानी फिर पीछे तुरंत भाग के आता है, ओठ से उठता है, दांत के रास्ते फिर पीछे तालव्य के तरफ आता है। ये क्या है? दंतोष्ठ है। आठ का ये अपने में सही है। या रा ला वा आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं ये, अंतावस्थायी व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? अंतावस्थायी व्यंजन होते हैं। और या रा ला वा अगर तीनों की बात कर लिया जाए तो क्या होते हैं? सघोष होते हैं, है ना, और क्या होते हैं? महाप्राण होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वाक्य में विराम चिन्ह का प्रयोग त्रुटिपूर्ण किया गया है? अब चार ऑप्शन है, आपको इसमें से बताना है। क्या है? तुम जा रहे हो, सही है। मोहन अब तुम घर जा सकते हो, पूर्ण विराम, सही है। हे ईश्वर, विस्मत, ठीक है, विस्मत बोधक, सबका कल्याण हो, इच्छा सूचक वाक्य है, यही गड़बड़ है। आप शायद पटना के रहने वाले हैं, है ना, आप शायद पटना के रहने वाले हैं।
इसमें क्या होना चाहिए? प्रश्नवाचक चिन्ह होना चाहिए था। क्वेश्चन कर रहा, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, यहाँ क्वेश्चन मार्क होना चाहिए। यहाँ स्थिति स्पष्ट नहीं है ना, आप पटना के रहने वाले हैं, स्थिति कहाँ स्पष्ट हो रही है, संभावना लग रहा है। तो आप यहाँ पर क्या होना चाहिए? Question mark. ओके, चलिए अगला क्वेश्चन दस नंबर स्क्रीन पर है आपके। निम्नलिखित में से वाक्य कौन सा समूहवाचक संज्ञा का नहीं है? संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के, है ना, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, द्रव्यवाचक, भाववाचक। इस प्रकार से अगर मिला दिया टोटल कितने होते हैं? पांच होते हैं, है ना। तो कौन सा इसमें समूहवाचक संज्ञा है ये आपको बताना है। तो क्या होगा? मकान, है ना। मकान जो है ये समूहवाचक संज्ञा नहीं है इसमें से। बाकी गुच्छा देख सकते हैं, ये भी एक समूह को, कुंज ये भी एक समूह को प्रदर्शित कर रहा है, मंडल समझ ही रहे हैं आप प्रदर्शित कर रहे हैं। यही जो मकान शब्द दे रखा है ये किसी जो है एक समूहवाचक संज्ञा का शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन, पद्यांश दिया गया है, इसको पढ़कर उत्तर आपको देना है, है ना। ग्यारह से तेरह यानी तीन क्वेश्चनों का जवाब आपको यहीं से देना है। तो पहले हम पद्यांश को पढ़ लेते हैं अच्छी तरीके से। चलिए पढ़ लेते हैं। आज बरसों बाद उठी है इच्छा, हम कुछ कर दिखाएं। आज बरसों बाद उठी है इच्छा, हम कुछ कर दिखाएं। एक अनोखा जश्न मनाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं। यानी जो हमारा अस्तित्व नहीं है, कोरा है, खाली है, उसको हम जमाएं। आज बरसों बाद सूखे पत्तों पर बसंत ऋतु आई है, है ना। सूखे पत्तों पर बसंत ऋतु आई है, विचार रूपी कलियों पर बहार खिल आई है। गहनता की फसल लहलहाई है, यानी विचार करने की जो हमारी शक्ति है वो कहीं न कहीं उसमें विकास हुआ है। शायद इसी कारण आज बरसों बाद उठी इच्छा हम कुछ कर दिखाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाए, है ना। अब कवि के मन में इच्छा उत्पन्न हुई है। अब क्या हुई है, पद्यांश से अर्थ समझना पड़ेगा। तो कवि के मन में इच्छा उत्पन्न हुई है, क्या इच्छा उत्पन्न हुई है? कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की इच्छा उत्पन्न हुई है। जैसा कि हम कुछ कर जाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं, यानी कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की इच्छा कवि के मन में जगी है। तो option number A is the right. अगला क्वेश्चन, किन कलियों पर बहार का आगमन आया हुआ है? विचार रूपी कलियों पर। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन, सूखे पत्ते प्रतीक हैं। अब एक जो है भाव जोड़ा गया था सूखे पत्तों से। तो सूखे पत्ते का प्रतीक क्या है? मन के सूनेपन से। क्या है? मन के सूनेपन से है, है ना। मन जो सूना था उस पर विचार रूपी कलियां छाई हुई हैं और सूखे पत्ते जो थे वो कहीं न कहीं उसमें जो है एक हरियाली लहलहाई है। आज कुछ कर जाने की इच्छा एक जागी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा ना। चलिए अगला क्वेश्चन चौदह नंबर आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि शब्दों के संख्या बोधक विकारी रूप का नाम बताइए, है ना। प्रयोग के आधार पर विकारी अविकारी जैसा कि आप लोग जानते होंगे। तो विकारी रूप संख्या बोधक कौन सा है ये आपको बताना है। तो कौन सा होगा फ्रेंड्स? वचन, है ना। संख्या बोधक विकारी रूप क्या होगा इसमें? वचन होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुर्तगाली भाषा का है? पुर्तगाली भाषा का शब्द इसमें से कौन सा है ये आपको बताना है। तो कौन सा है? चाबी। चाबी जो है पुर्तगाली भाषा का एक शब्द है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, तुम्हें राम के आने का प्रतीक्षा करना होगा। तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करना होगा। इस वाक्य में कौन सा निपात है? निपात जैसा जानते हैं आपको नौ प्रकार के होते हैं, तो इसमें कौन सा निपात है ये आपको बताना है। तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, तो कौन सा निपात है फ्रेंड इसमें? सीमा बोधक। आने तक सीमा बोधक है ना। Option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन, जिस सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु का बोध ना हो उसे हम क्या कहते हैं? अनिश्चयवाचक। Option number C the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण पदबंध है? विशेषण पदबंध इसमें से कौन सा है? तो क्या है इसमें? चांद से भी प्यारा। एक विशेषण बता रहा है किसी चीज का कि जो चांद से भी प्यारा है। ओके, तो विशेषण पदबंध क्या होगा? चांद से भी प्यारा। चलिए अगला क्वेश्चन, ब्लैंक्स है, फिल करना है। श्याम ने राम से पत्र ब्लैंक, इस वाक्य में रिक्त अंश में पढ़ना क्रिया के किस रूप का प्रयोग होगा?
तो क्या होगा? श्याम ने राम से पत्र पढ़वाया। Option number A is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आ चुका है। वीडियो को लाइक करते चले, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शब्द में स्त्री प्रत्यय आइन का प्रयोग नहीं किया गया है? निम्नलिखित में से स्त्री प्रत्यय आइन का प्रयोग किस शब्द में नहीं किया गया है? तो आपको सीधा सीधा दिख रहा होगा सेठानी, आनी पर प्रयोग किया गया है ना, आनी इसी में नहीं हुआ है। बाकी आइन सब में लगा है, चाहे चौबाइन ले लिया जाए, ललाइन ले लिया जाए, पंडिताइन ले लिया जाए। तो option number C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन, वाग्युद्ध में तत्पुरुष समास का कौन सा भेद है? वाग्भूत तत्पुरुष जैसा जानते हैं आप, अधिकरण होता है, करण होता है, अपादान होता है, संप्रदान होते हैं। तो तत्पुरुष का कौन सा भेद इसमें है वाग्युद्ध में, ये आपको बताना है। तो इसमें क्या होगा फ्रेंड? करण तत्पुरुष, है ना। क्या होगा? करण तत्पुरुष। Option number A is the right. वाग्युद्ध मतलब के द्वारा, है ना। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आज को है आपके स्क्रीन पर। क्रिया का वह रूपांतर जिसमें वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध होता है कहा जाता है। तो क्या बोला था उसे? कृतवाच्य। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन ना, कर्तवाच्य, क्रमवाच्य और भाववाच्य। तो इसमें क्या option number B the right answer. अगला क्वेश्चन, उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है। उत्सर्ग एक कुशाग्र विद्यार्थी है। यहाँ कुशाग्र कौन सा विशेषण है? कुशाग्र जो है कौन सा विशेषण है? तो क्लियर कट आपको दिख रहा होगा क्या है, विशेषण बताया जा रहा है, उसके गुण के बारे में बताया जा रहा है। तो यहाँ पर कौन सा होगा विशेषण? गुणवाचक। विशेषण होते कितने टाइप्स के हैं? चार टाइप्स के, जो आपके स्क्रीन पर हैं, देख सकते हैं। सार्वनामिक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाण बोधक विशेषण और गुणवाचक विशेषण। तो संज्ञा कितने, सॉरी विशेषण एडजेक्टिव इंग्लिश में चार प्रकार के होते हैं। अब सार्वनामिक भी दो प्रकार के होता है, एक मौलिक, एक यौगिक। चलिए अगला क्वेश्चन, पंकज किस प्रकार का शब्द है? पंकज जो है किस प्रकार का शब्द है? तो पंकज किस शब्द क्या है? योग रूढ़ शब्द है। क्या है? योग रूढ़ शब्द है। अगर दोनों को अलग कर दिया जाए तो कोई अर्थ नहीं निकलेगा इसका, है ना। तो ये योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं? बहुव्रीहि समास होते हैं, आपको पता होगा, कई बार मैंने बताया भी आप लोगों को। तो पंकज योग रूढ़ शब्द है।
है ना? चलिए अगला, अधिकरण कारक का विभिन्न चिन्ह है। तो अधिकरण का मैंने कई बार बताया आपको, मे पर, है ना, अधिकरण का मे पर। तो 25 का option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन, वह आया हो, इस वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा रूप है? वह आया हो, तो कौन सा है ये? सोचिए, एक संभावना व्यक्त कराई जा रही है, वह आया हो, तो क्या है? संभाव्य वर्तमान। Option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द युग्म के सही अर्थभेद का चयन कीजिए। निम्नलिखित शब्द युग्म के सही अर्थभेद का चयन कीजिए। जो अंबुज और अंबुज दिया गया है, इसका सही भेद करना है, तो क्या होता है? बादल और समुद्र। Option number C is the right answer. Sorry, ये अंबुज का मतलब कमल होता है, आकाश नहीं होता है, तो ये कमल और बादल ये होगा, है ना। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अविकारी शब्द है? तो अविकारी शब्द क्या है? अव्यय। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्र उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? प्रकाश, प्रचार, प्रबल, प्रत्यक्ष, परित्यक्ष। लग रहा होगा ना? Option number D is the right. अगला क्वेश्चन थर्टी, निम्नलिखित में से लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय, प्रत्यय से जानते हैं अब सबके पीछे लगता है ना, शब्दांश होता है। तो लुटेरा में कौन सा संधि विच्छेद है? क्या है? Era. Option number C is the right answer, लुटेरा, है ना, एरा आ रहा है उच्चारण करने पर। चलिए थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्टी देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर। कुछ लड़के खेल रहे हैं, है ना, कुछ लड़के खेल रहे हैं, इस वाक्य में प्रयुक्त कुछ किस प्रकार का विशेषण है? तो किस प्रकार का विशेषण है कुछ यहाँ पर, है ना, सम किस प्रकार का विशेषण है? ये आपका परिमाण बोधक, मैंने बताया था ना, कुछ हो ज्यादा हो तो ये किस प्रकार के होते हैं? परिमाण बोधक, है ना। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर, बत्तीस नंबर, वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है, इस वाक्य में जो कल आया था, यानी ये जो क्या रखा है कल आया था, कौन सा उपवाक्य है?
है ना? तो कौन सा उपवाक्य है ये? विशेषण। इस आदमी का ये विशेषता बता रहा है, मतलब जो ये कल आया था, तो कौन सा क्लॉज है? एडजेक्टिव क्लॉज यही है। Option number A is the right. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। सेंटेंस तीन चार दिए गए हैं, जिसमें से तीन सही है, एक गड़बड़ है, तो कौन सा होगा इसका ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन है। अशुद्ध वाक्य क्या है? थर्टी, थर्टी थ्री का क्या होगा? अब एक एक कर सभी मर गए, सही है। चरखा चलाना, उसने मुक्त हस्त धन उठाया, ये भी सही है। वास्तव में वह बड़ा आदमी जो लिखा है, ये सेंटेंस आपका सही नहीं है। क्या ये सेंटेंस आपका सही नहीं है? इसमें वास्तव में के स्थान पर क्या होना चाहिए? वस्तुता होना चाहिए। क्या? वस्तुतः, वस्तुतः वह बड़ा आदमी है। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि इस रोग को आरंभ में ही काबू ना किया गया तो यह हो सकता है, क्या हो सकता है? संक्रामक रोग। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, एफिडेविट का हिंदी अनुवाद क्या होगा? एफिडेविट का हिंदी अनुवाद क्या होगा? तो आप लोग कई बार कचहरी में गए होंगे, बोलते हैं कि हमको एफिडेविट बनवाना है, तो क्या होता है हिंदी में उसको बोलते हैं शपथ पत्र। क्या बोलता है? शपथ पत्र। Option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, रीअरेंजमेंट से है ये, आप देख सकते हैं फर्स्ट और लास्ट वाक्य दे दिया गया है, बीच में चार दिए गए हैं, उसको रीअरेंज करना है। तो जो फर्स्ट आपको देख सकते हैं आप दे दिया गया है, आप सबको धोखा, इस शब्द को याद रखिएगा सेंटेंस को, कि आप सबको धोखा, यहां से देख सकते हैं। तो क्या होगा? फर्स्ट पे ला होगा, आप सबको धोखा दे सकते हैं आप, तो फर्स्ट नंबर होगा रा, आप सबको धोखा दे सकते हैं पर खुद को नहीं दे सकते, है ना, खुद को धोखा नहीं दे सकते। ओके, यानी आपका रा के बाद क्या वाह होगा, है ना, रा के बाद वाह होगा। आप खुद दे खुद को धोखा, आप खुद को, आप सभी को धोखा दे सकते हैं पर खुद को नहीं दे सकते।
ला दे सकते हैं आप, खुद को धोखा दे सकते हो पर वक्त को नहीं दे सकते। रा वा रा वा और उसके बाद आपका क्या होगा? रा वा ला या, है ना? तो क्या होगा? ला या, यानी option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल शब्द है उसका चयन करिए। तो आभूषण, जेवर, अलंकार एक एक ही शब्द के हैं, एक ही एकार्थी हैं। नागर जो दे रखा है ये नहीं है, है ना? Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करिए जो असंगत है, है ना? यानी जो है चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें चार चार शब्द लिखे गए हैं जो एक ही अर्थ प्रकट करते हों, अस, जो है मतलब जो ये नहीं है उसको असंगत। यानी वजी मतलब क्या होता है आपको पता होना चाहिए, क्या होता है? घोड़ा होता है, है मतलब घोटा, तुरंग मतलब घोटा, लोचन मतलब क्या आंख होता है, नयन मतलब भी आंख, चक्षु मतलब दीर्घ भी मतलब। अब यहाँ देख सकते हैं आप जो चीज़ें बदल रही हैं, है ना? क्या दे रखा है यहाँ पर? मयूख दे रखा है, रश्मि प्रभा और अंबर दे रखा है। तो यहाँ पर स्थिति अलग है। अब अंबर शब्द कपड़ा का पर्यायवाची शब्द है, आपको पता होना चाहिए। अंबर जो दे रखा है अंबर कपड़ा का पर्यायवाची होता है। वहीं बात कर लें रश्मि और प्रभा का, तो रश्मि और प्रभा किसके पर्यायवाची होते हैं? रश्मि प्रभा किरण के, है ना, किरण के। और मयूख जो आपका पर्यायवाची किसका होता है? मयूख, रश्मि और प्रभा किरण के पर्यायवाची है, तीनों ये भी आपका है किरण का, अंबर कपड़ा का। यानी जो है ऑप्शन में देखा जाए तो जितने भी चारों शब्द लिखे गए हैं ऑप्शन में एक ही अर्थ प्रकट कर रहे हैं। यहाँ भी निकेतन भवन यानी घर का जो है सब पर्यायवाची है। यहाँ पर जो है दो चीज़ों का पर्यायवाची दे रखा है, यानी असंगत यही है। तीन का मतलब किरण होता है और अंबर का मतलब क्या होता है? अंबर का कपड़ा। तो option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन, युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह भेद है? युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास विग्रह का है? युद्ध में स्थिर रहने वाला जिसे बोलता है युधिष्ठिर, तो इसका क्या होगा राइट आंसर थर्टी नाइन का? ए नंबर अलुक तत्पुरुष है। क्या? अलुक तत्पुरुष है। युद्ध में स्थिर रहने वाला को युधिष्ठिर बोला जाता है और अल्पुरु अलुक तत्पुरुष समास का विग्रह पद है। जब तत्पुरुष समास में, जब तत्पुरुष समास में पूर्व पद की विभक्ति का लोप ना हो तो अलुक तत्पुरुष कहते हैं, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित रचनाओं को उनके साहित्य की विधा के साथ सुलेमित करके चिन्हित करिए।
अब भारत दुर्दशा क्या था ये आपको बताना है। वरदान क्या है, चित्ता के फूल क्या है, निर्मला क्या है। चारों का सही मिलान करके आपको बताना है कि कौन सा इसमें सटीक बैठ रहा है, है ना। तो देखिए कौन सा है, निर्मला जो देख रखा है वो आपका उपन्यास है, यानी चार नंबर। चिता का फूल जो है एक निबंध है, यानी तीन नंबर। वरदान जो है आपका ये क्या है, कहानी है, दो नंबर। और भारत दुर्दशा एक नाटक है, यानी सॉरी एक नंबर। तो चार तीन दो एक जहां पर होगा वही ऑप्शन सही है। चार तीन दो एक, option number B is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द का युग्म असंगत है? सहयोगी का प्रतियोगी, ठीक है। उद्धत का विनीत, ये क्या है? उद्धत का विनीत, ये भी सही है। उद्धत विनीत, हाँ ये भी सही है। कायर का निडर, है ना, एक कायर और निडर दे रखा है, ये भी सही है। अब एक दिया ज्योति और प्रकाश, दोनों का एक ही मतलब है, ज्योति और प्रकाश का, तो यही असंगत है। Option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन 42 नंबर आ चुका है स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प त्रुटिपूर्ण है? चार सेंटेंस दे दिए गए हैं ए बी सी डी करके, इसमें से कौन सा आपका अशुद्ध है, त्रुटिपूर्ण है, ये आपको बताना है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। जिसके आने की तिथि मालूम ना हो अतिथि, आपको पता सही है। जिसके हृदय में दया ना हो निर्दयी। अब ये क्या लग रहा है आपको, सही है? जी हाँ सही है। जिसके हृदय में दया ना हो निर्दयी, और उसके ममता ना हो, उसके मर्म, ममता ना हो, उसके लिए भी शब्द यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है जिसके पास ममता ना हो? निर्मम बोला जाता है। और जिसकी चिंता ना हो सकती हो, चिंता रहित, जिसकी चिंता ना हो सके उसको चिंता रहित बोला जाता है। तो यही आपका जो है गलत है, एक त्रुटि पूरी है। जिसकी चिंता नहीं हो सकती है, है ना, चिंता रहित नहीं होगा उसके लिए। स्वेद से उत्पन्न होने वाला स्वदेश, तो इसका जिसकी चिंता नहीं हो सकती है, इसका राइट क्या होगा? अचिंतनीय होता है। क्या होता है? अचिंतनीय, है ना, अचिंतनीय। चलिए अगला क्वेश्चन अलंकार के संबंध में आ चुका है। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरज सी कलश कांति थी, उपयुक्त में कौन सा अलंकार है?
नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरज सी कल कांति थी। तो कौन सा अलंकार है फ्रेंड्स, इसमें आपको बताना है। तो कौन सा है ये? उपमा अलंकार है, है ना। नवल सुंदर श्याम शरीर की, इसमें कौन सा उपमा अलंकार दे रखा है? कांति उपमेय शब्द दे रखा है यहाँ पर है, और उपमेय जो है उपमान क्या है, नीरज दे रखा है ना। और सी समानता वाचक पद है और कल समान मतलब धर्म है, है ना। तो यहाँ पर टोटल मिला करके अगर बात किया जाए अलंकार के सम्मान में धर्म स्वगुण, तो क्या है ये? उपमा अलंकार है। Option number A is the right answer, अर्थालंकार का। अगला क्वेश्चन, छंद से संबंधित गणों की संख्या है। छंद से संबंधित गणों की संख्या है, तो कितनी है गणों की संख्या? आठ होता है, है ना। गणों की संख्या कितनी होती है मित्रों? आठ होती है। ये सब क्या छंद के अंग होते हैं। क्या होते हैं छंद के अंग की अगर बात कर लिया जाए तो टोटल छंद के अंग कितने होते हैं आपको पता होना चाहिए, सात होते हैं। कौन कौन से? चरण होता है, वर्ण होता है वह, और संख्या होता है, गण होता है, गति, यति और तुक होते हैं। तो ये जो आपका गण है, अब ये पूछा गया था ना क्वेश्चन में आपका कि गण कितने होते हैं, तो गण कितने होते हैं? आठ होते हैं, है ना, आठ गण माने जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? तो किस काल की? आदिकाल की, है ना, आदिकाल की रचना है पृथ्वीराज रासो, चंद्रबरदाई के द्वारा लिखा गया था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अनेकार्थी शब्द नहीं है? निम्न से कौन सा अनेकार्थिक शब्द नहीं है, ये आपको इसमें से बताना होगा। तो कौन सा? पाप। बाकी खग भी, ये प्राण, खग जो है ये आपका एक खग मतलब आपको मालूम होगा क्या होता है, पक्षी होता है ना, और तारा भी होता है, और खग मतलब बाण भी होता है। अक्ष मतलब क्या होता है, आंख भी होता है आपका, और ज्ञान भी होता है, है ना। वहीं अगर नग की बात कर लें तो नग हाथी और सांप दोनों को कहा जाता है। तो पाप जो दे रखा है ये अनेकार्थी शब्द नहीं है, ये एकार्थी शब्द ही है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, वलय शब्द का अर्थ चिन्हित कीजिए। वलय शब्द का अर्थ चिन्हित कीजिए। तो क्या होता है वलय का अर्थ? गोलाकार घेरा, है ना। अगला क्वेश्चन है, त्रुटिपूर्ण विकल्प की चयन कीजिए। अब रस और उसका स्थायी भाव पूछा गया है, तो श्रृंगार रस का रति सही है, रौद्र का हास, ये क्या है? यही गड़बड़ है। रौद्र का क्या क्या होता है? क्रोध होता है, लेकिन यहाँ हास दे रखा है, है ना। तो हास किसका होता है? हास रस का स्थायी भाव होता है। वीर का उत्साह ये सही है, विभत्स का जुगुप्सा घृणा ये सही है।
तो option number B is the right. रौद्र का हास नहीं होता है, रौद्र का क्या होता है? क्रोध होता है। अगला क्वेश्चन कहावत से है, बैल न कूदे कूदे तंगी, कहावत का क्या अर्थ है? बैल न कूदे कूदे तंगी, इसमें क्या होगा ये आपको बताना है। बैल ना कूदे लेकिन कूदे तंगी, तो क्या होगा इसका राइट आंसर? जो बलवान आदमी कहा जाए, धनाढ्य व्यक्ति के साथ में रहते हैं तो वो व्यक्ति नहीं लेकिन उसके साथ वाले कूदते हैं। आपको पता होना चाहिए, कई बार आपने अनुभव भी किया होगा इसका, है ना। तो क्या होता है इसका? स्वामी के बल पर सेवक का साहस। चलिए अगला क्वेश्चन, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर, ध्यान से देख सकते हैं। एरर डिटेक्शन से क्वेश्चन है, वाक्य त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है इसमें से आपको। चलिए देखते हैं। धनवान को व्यर्थ बेकार में देकर कोई लाभ नहीं होगा, बेकार में सहायता देकर कोई लाभ नहीं होगा। तो इसमें कहाँ त्रुटिपूर्ण है? बी नंबर में, बेकार में सहायता, है ना। तो क्या होगा? पूरा पूरा धनवान को व्यर्थ सहायता देकर कोई लाभ नहीं होगा, बेकार में नहीं, व्यर्थ सहायता देकर के। तो option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शब्द में ता प्रत्यय नहीं लगा है। प्रत्यय शब्दांश लघुता लगा हुआ है। अब सीधा सीधा आपको दिख रहा है किसमें? मनुष्यत्व में, इसमें नहीं लगा हुआ है ना, इसमें ता आधा हुआ लगा है। यहाँ वीरता में भी शत्रुता में। तो ऑप्शन नंबर इक्यावन का बी है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्लेश का सही विशेषण शब्द होगा। तो क्लेश का सही विशेषण शब्द क्या होगा? क्या होगा? क्लिष्ट। Option number A is the right. कभी कभी आपको इसको वर्तनी के संबंध में पूछा जाता है, तो आप इसको याद ही रखिए। आधा का ऊपर मात्रा ला, आधा मूर्धन्य सा टा, क्लिष्ट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित विशेष और विशेषण यानी एडवर्ब और एडजेक्टिव शब्द में त्रुटिपूर्ण की पहचान कीजिए। तीन तो सही है, एक नहीं है। ख्यात के ख्यात दे रखा है, है ना, तो ये सही है। और क्रोध का क्रोध ये भी सही है। ताप का ताप, यही गड़बड़ लग रहा है, यही गड़बड़ है ही, है ना। अब ताप एक विशेष है, विशेष है, सही है, लेकिन जो विशेषण शब्द उसका क्या होगा? तप्त होगा, ताप्त नहीं होगा। और दिन का दैनिक, ये विशेषण सही है, दिन जो है विशेष है और दैनिक क्या है उसका विशेषण है ना। अगला क्वेश्चन, राज दरबार में कौन सा समास है?
राज दरबार में कौन सा समास है, ये आपको बताना है। तो कौन सा समास है राज दरबार में फ्रेंड्स? राजा, अगर राज दरबार कहा जाए तो मतलब राजा का दरबार, तो क्या होगा? तत्पुरुष। Option number C is the right answer 54 का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आ चुका है कि शीतोष्ण में कौन सा समास है, है ना? शीतोष्ण में कौन सा समास है ये आपको बताना है। तो कौन सा समास है? शीत और क्या? शीत और उष्ण, मतलब शीतोष्ण। तो क्या है यहाँ पर? द्वंद्व समास है, है ना? शीतोष्ण में द्वंद्व समास है। यहाँ दोनों पद प्रधान है, है ना? दोनों पद प्रधान है ना, शीत और उष्ण। तो जहाँ पर दोनों पद प्रधान होते हैं वहाँ द्वंद्व होता है, और जहाँ पर कोई प्रधान ना हो, सभी योग रूढ़ शब्द होते हैं, जैसे पीताम्बर, नीलांबर, तो क्या होता है? बहुव्रीहि समास। द्विग मतलब संख्यावाचक, अव्ययीभाव मतलब जाने हैं क्या, प्रथम पद जहाँ पर प्रधान होता है वही भाव समास होता है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा पदबंध है? संज्ञा पदबंध कौन सा है ये आपको बताना है। तो क्या होगा इसमें? पहरा देने वाला, है ना, किसी के लिए यूज किया जा रहा है ना, पहरा देने वाला कोई व्यक्ति ही होगा। तो option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन, मैं नहीं जानता कि वहाँ वह कहाँ है, इस वाक्य में वह कहाँ है कौन सा उपवाक्य है ये आपको बताना है। मैं नहीं जानता कि वह कहाँ है, तो वह कहाँ है ये किस प्रकार का उपवाक्य है ये आपको बताना है। तो किस प्रकार का है ये? संज्ञा उपवाक्य है, है ना। संज्ञा, वह कहाँ है यानी किसी के लिए यूज किया जा रहा है ना संज्ञा, किसी व्यक्ति उस स्थान पर, तो क्या है? संज्ञा उपवाक्य है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लिया जाता है। 58 नंबर क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, ब्लैंक्स है उसको फिल करना है। देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को ब्लैंक रहना चाहिए, इस वाक्य में रिक्त स्थान पर निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग उचित है? तो देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को क्या रहना चाहिए? उद्यत रहना चाहिए। Option number B is the right answer. उद्यत मतलब क्या होता है? तैयार रहना होता है। अगला क्वेश्चन है 59, कामायनी के महाकाव्य जो है इसके रचयिता कौन है? तो कौन है कामायनी के रचयिता? पता होगा जयशंकर प्रसाद जी। अगला क्वेश्चन है और हिंदी सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन जो आपके लिए है, निम्नलिखित में से कौन सी एक जीवनी है, है ना, कौन सी एक जीवनी है ये आपको बताना है। तो कौन सी? आवारा मसीहा, है ना, आवारा मसीहा जो है ये एक जीवनी है। अच्छा, ये आवारा मसीहा लिखा किसके द्वारा गया है ये भी आपको जानना है। तो किसके द्वारा? बहुत बार पूछा जाता है कि इस कृति के लेखक या रचनाकार कौन है, तो कौन है? विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर इस कृति के हैं और इस एक जीवनी है, है ना। तो ये पूरी पूरी जो है हिंदी सेक्शन यहीं पे ख़त्म होती है। अब हम बढ़ेंगे जो है जीएस सेक्शन की तरफ, है ना, सॉरी जीएस कह रहा हूँ, अब की बार हम बढ़ेंगे अब जो है बुद्धि और तर्क शक्ति के संबंध में। समान बुद्धि परीक्षण के क्वेश्चन तीस होंगे, सिक्सटी क्वेश्चन हिंदी के आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम शुरू करेंगे आपका कि क्या तर्क शक्ति है ना, जो तीस क्वेश्चन होगा, उसके बाद आपका सामान्य अध्ययन। तो बात करते हैं समान बुद्धि परीक्षण के संबंध में, है ना। समान बुद्धि परीक्षण के देख सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, यानी पूरे पूरे थर्टी क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, आपको पता होना चाहिए। और नीचे देख सकते हैं आप, प्रश्न संख्या अक्षर से बासठ तक एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक या अधिक पद रिक्त है। दिए गए विकल्पों को सही विकल्प चुने जो दिए गए अनुक्रम को पूरा करे, है ना। तो चलिए हम लोग देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। जीरो वन यानी एक बढ़ा, वन कुछ नहीं बढ़ा, यहाँ पर वन बढ़ा, फिर वन बढ़ा, फिर टू बढ़ा, फिर थ्री बढ़ा, फिर क्या फोर बढ़ना चाहिए? अब ये चल रहा होगा, यानी वन टू थ्री हुआ तो क्या फोर होना चाहिए? तो चलिए अब हम देखते हैं किस पैटर्न पर यह क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, है ना। तो क्या पैटर्न चला फ्रेंड, देख सकते हैं आप। जीरो प्लस एक यानी एक, एक प्लस एक यानी दो, दो प्लस दो एक दो, दो, एक प्लस दो यानी तीन, और दो प्लस तीन यानी पाँच, और तीन प्लस पाँच यानी आठ, फिर पाँच प्लस आठ अपान सॉरी इक्वल बारह, तेरह, फाइव प्लस एट कितना होता है तेरह। तो ऑप्शन क्या होगा, D, D is the right answer. अगर अगर हम उसको और भी सार्थक इसको देख लें कि गलत है कि सही है, तो thirteen plus eight plus thirteen जब हम करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी वन सही है, यानी यही पैटर्न चलेगा। तो option number D is the right answer, क्या होगा, तेरह, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अब। ये भी एक पैटर्न दे रखा है, एक अनुक्रम दे रखा है, आगे उसी पे करना है आपको। तो चलिए हम अगर पहले शब्द के ले लें यहाँ से, तो आप ये देख सकते हैं क्या रखा है, डी, डी के बाद ई एफ जी एच यानी चार गैप हुआ, तो उसके बाद आई आया हुआ है ना। फिर उसके बाद अगर हम चार गैप करें आई के बाद जे के एल एम एन, हाँ संभावना है एन हुआ ये, है ना। अगर एन के बाद हम इसको थोड़ा देख लें कि आगे यह सही चला है पैटर्न कि नहीं। एन के बाद चार गैप लेते हैं, एम एन के बाद O P Q R S, यानी यस इसी पैटर्न पे चल रहा है। तो क्या हो गया आपका, ये एन हो गया पहला। आप देख सकते हैं आगे सी के बाद D E F G H, है ना, सी के बाद डी ई एफ जी यानी चार गैप फिर हुआ। बी के बाद सी डी ई एफ यानी जी, तो यानी सब देखा जाए जो एक दूसरे से आगे जो है जो बढ़ रहे हैं चार चार गैप लेके चल रहे हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर क्या था, आई हो गया, आई के जो है यहाँ पर यन चलेगा, है ना, क्या चलेगा, यन से हुआ स्टार्ट। उसके बाद देखा जाए एच के बाद चार गैप, आई जे के एल, एन के बाद यम हो गया, सही है। जी के बाद एच आई जे के यानी एल हो गया, सही है। एफ के बाद चार गैप, एफ के बाद जी एच आई जे, जे के बाद क्या के, है ना, तो एन एम एल के यही होगा राइट आंसर। तो option number C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, नीचे दी गई श्रृंखला में गलत पद कौन सा है ये आपको बताना है कि इसमें गलत पद कौन सा दिया गया। तो आप देख सकते हैं आगे कैसा है ये। तो अगर हम शुरू से स्टार्ट करें तो आप देख सकते हैं किस पैटर्न पर है ये। 508 के बाद 252 आ गया, फिर 124, तो ये क्या किस पैटर्न पर चल रहा है सोचिए बताइए। हाँ देखिए, अगर चीज़ें लग रहा है कि अभी आप सॉल्व कर सकते हैं तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, एक मिनट दो मिनट जो भी समय लेना है वीडियो को पॉज करके रखिए तब देखिए, है ना। इस चीज़ को आप ध्यान में देते रहिए। अगर चीज़ें आपको तुरंत नहीं आ रही हैं एट, एट द टाइम तो आप उसके वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर लीजिएगा, है ना, तब उसके बाद आगे देखिए, क्योंकि मैं आंसर आपको बता दूंगा। तो चलिए मैं सीधे सीधे आपको सॉल्व करा रहा हूँ। तो 508 जो दे रखा है तो यहाँ पर इसमें से 4 माइनस किया जा रहा है, तो 4 माइनस होगा कितना बचेगा 504। अब उसको क्या 4 से हम लोग डिवाइड कर रहे हैं, किससे, 4 से, सॉरी सॉरी जो है 4 से 4 हमने माइनस किया, अब 2 से इसको डिवाइड कर रहे हैं, तो 2 दूना चार, दो पाँचे दस, है ना, और दो दूना चार। तो यानी आप देख सकते हैं इसी पैटर्न पर चल रहा है, ये 4 माइनस हो रहा है प्रत्येक संख्या से, उसके बाद उसका हाफ किया जा रहा है। तो ये इस पैटर्न पर हुआ 252। अब 2452 में से 4 माइनस करेंगे तो टू फिर फोर एट, यानी 2 से करेंगे डिवाइड तो two one two four one twenty four is the right. फिर यहाँ से माइनस करेंगे तो बचे कितना 120, 120 का हाफ करेंगे तो 16। अब 60 में से 2 माइनस करेंगे तो क्या बचेगा 58, 58 का दो से डिवाइड करेंगे कितना होगा, दो दूना चार, दो नौ अट्ठारह, उनतीस। तो क्या गलत है, 28 नंबर यही जो दे रखा है ये गलत है। Option number D is the right answer. Okay चलिए अगला देखते हैं हम।
कंसर्ट से म्यूजिशियन तो प्ले से क्या संबंधित है? कंसर्ट का जो है म्यूजिशियन से संबंध है तो प्ले का किससे संबंध है? जो संगीत कार्यक्रम है कंसर्ट, उसका संबंध संगीतकारों से है, म्यूजिशियन से है, तो प्ले का किससे संबंध है? किससे है? एक्टर, सॉरी, हाँ एक्टर से है, अभिनेताओं से है, है ना। प्ले नाटक में जो है अभिनेता क्या देते हैं, अपनी नाटक की प्रस्तुति दी जाती है, है ना। तो option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन 65 से 67 तक, समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दिया गया शब्द संख्या या फिर शब्द युग्म का पता ज्ञात करें। चलिए देखते हैं, है ना, यहाँ से आ चुका है। यहाँ पर एट है, यहाँ पर ट्वेंटी एट है, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन है। अब आपको ये देखना है, देखिए चलिए क्या दे रखा है यहाँ पर, दो का क्यूब है, उसके बाद तीन का क्यूब दे रखा है। ऐसा महसूस हो रहा है क्या? इसी टाइप से चल रहा है ना, हाँ? यही तो ना कि कुछ और चल रहा है किसी पैटर्न पर। तो इस पैटर्न पर चल रहा देख सकते हैं आप, टू का क्यूब पहले लिया तो टू का क्यूब का क्या होगा, है ना, टू टू एट हुआ, उसके बाद थ्री पैटर्न आगे बढ़ा है, थ्री का भी क्यूब हुआ तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस हुआ और प्लस एक अट्ठाईस, है ना, यानी टोटल अट्ठाईस यहाँ पर आ गया। और इसी प्रकार से बात किया जाए ट्वेंटी सेवन का, तो यहाँ पर थ्री का क्यूब यानी तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, और आगे का क्या होगा, फोर का क्यूब प्लस वन होगा फिर, तो फोर का क्यूब क्या होगा, सिक्सटी फोर प्लस वन यानी सिक्सटी फाइव। ऑप्शन में दे रखा है सिक्सटी फाइव, तो option number D is the right answer. Pattern समझ में आ गया होगा ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ड्रमर आर्केस्ट्रा तो मंत्री किससे संबंध है? ड्रमर जो है आर्केस्ट्रा से संबंधित है जिस प्रकार, उसी प्रकार मंत्री किससे, ड्रमर किसमें, आर्केस्ट्रा में होते हैं, तो मंत्री कहाँ पर होते हैं, कैबिनेट में होते हैं, है ना। तो option number C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, जिस प्रकार गोल्फ जो है होल से संबंधित है तो फुटबॉल किससे संबंधित है, है ना। तो फुटबॉल, तो गोल्फ में होल्स किया जाता है तो फुटबॉल में क्या गोल किया जाता है, है ना। तो option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब आपको उसमें चार ऑप्शन दिया गया है, एक कोई भिन्न है, ये आपको बताना है।
तो देख सकते हैं चार ऑप्शन, छिपकली, बत्तख, व्हेल और कौवा दे रखा है, है ना। तो इसमें से आपको बताना है, तो कौवा क्या है आपका, बत्तख, छिपकली। तो इसमें आपका जो है स्तनधारी कौन सा है, एक व्हेल है, बाकी सब क्या है, स्तनधारी नहीं है, यही तो है ना, ये स्तनपायी जो है, बाकी छिपकली, छिपकली, बत्तख, कौवा स्तनपायी नहीं है। तो option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन, अब आपको यहाँ से देखना है, सोचना है कि क्या इसमें से राइट होगा। तो सोच लीजिए, देख लीजिए, थोड़ा दस सेकंड का टाइम दे रहा हूँ आपको, और नहीं फिर उसके दस सेकंड में आप सॉल्व हो पाएगा तो आप जो है इसको वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर लीजिएगा। तुरंत वीडियो को पॉज करिए और सॉल्व करिए इसको, उसके बाद आगे वीडियो को प्ले करिएगा, है ना। आ गया समझ में? चलिए अब हम देखते हैं किस पैटर्न पर यह है। अगर बात किया जाए सिक्स प्लस टू यानी एट, सेवन प्लस थ्री यानी टेन, एट और टेन हो रहा है, ये दोनों बराबर नहीं रहते भी एक पैटर्न हो सकता था, है ना। अब सात चार ग्यारह और चार हो रहा है, किसी प्रकार के इस पैटर्न पे नहीं चला। तो अब आगे देखते हैं क्या इसका ऐड करने, माइनस करने पर देख लेते हैं। Sixty two minus thirty seven तो कितना बचेगा, ट्वेंटी फाइव आ रहा है यहाँ पर बासठ से सैंतीस माइनस करने पर। उसके बाद अगर हम सेवेंटी फोर माइनस फोर्टी देखते हैं तो सेवेंटी फोर माइनस कितना, थर्टी फोर आ रहा है। तो ये पच्चीस तो पाँच का स्क्वायर आ रहा था यहाँ पर जो है। अब उसी प्रकार से पचासी से अगर देखते हैं तो पचासी से अगर हम साठ माइनस करेंगे तो क्या आ रहा है, पच्चीस आ रहा है। तो ये एक पैटर्न बन सकता है कि पहली संख्या से दूसरी संख्या माइनस करने पर पच्चीस आ रहा है, किसी एक में नहीं है, वो उसमें बी में नहीं है। अगर हम वही डी नंबर ऑप्शन देख लें, एक सौ तीन में से अगर हम अठहत्तर माइनस कर रहे हैं तो क्या बचेगा, ट्वेंटी फाइव। तो यानी तीन का जो है माइनस करने से पहली संख्या को दूसरी संख्या से, तो यहाँ भी ट्वेंटी फाइव, यहाँ भी ट्वेंटी फाइव, यहाँ भी, यहाँ पर थर्टी फोर आ रहा है, तो ये नहीं हो रहा है। तो ये एक लॉजिक है। तो option number B is the right answer हो सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन, और भी लॉजिक हो सकते हैं मुझे आशा करता हूँ, और आप निश्चित तौर पर जानते होंगे और भी लॉजिक, लेकिन ये भी लॉजिक एक सेट है और जो आपकी इस यही होगा आपका राइट आंसर, है ना। चलिए अगला देख लेते हैं, अगला कौन सा राइट हो सकता है। तीन सही दिए हैं, एक गलत है, उसको आपको सर्च करना है इसमें से। अब देख सकते हैं अगर P के बाद U दे रखा है तो इन दोनों के बीच में गैप कितनी है। आगे से ही हम चलते हैं अल्फाबेटिकल। P के बाद Q R S T यानी चार गैप दे रखा है। P के बाद Q R S T, उसके बाद U, चार गैप यहाँ पर है। अगर एस डब्ल्यू को देख लें, एस के बाद P Q R S T U V W, चार गैप ये मिल गया है। इसी प्रकार से चलेगा, चार गैप है। सी के बाद जी है, सी के बाद डी ई एफ जी, ये भी चार गैप है, सही है। अब के के बाद ओ, यानी तीन ये सही है, के के बाद यही गड़बड़ हो सकता है, देख लेते हैं। के के बाद एल एम एन ओ है ना, यहाँ पर तीन ही गैप है, क्या एल के एल एम एन, उसके बाद क्या आ जा रहा है, ओ आ जा रहा है। बाकी आपने वहां पर देख लिया, बाकी सभी क्या यस के बाद टी यू वी है ना, डब्लू। तो आप देख सकते हैं टी यू वी डब्लू, तीन तीन, सॉरी तीन तीन गैप था, चौथा वही था। अब यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे मतलब चार था, बाकी सब तीन तीन गैप थे। इस लॉजिक को समझना होगा, बाकी सब तीन तीन गैप थे और यहाँ पर चार गैप था, है ना। पी के बाद क्या था, क्यू था, आर था, यस था, टी था, तब उसके बाद यू, और बाकी यस के बाद टी यू वी, उसके बाद तुरंत डब्लू आ गया। तो option number A is the right answer. यही एक थोड़ा भिन्न है, है ना। अगला क्वेश्चन, निम्न में से क्या एक तिलहन है? तिलहन मतलब जिससे तेल निकलता है, तो कौन सा इसमें एक तिलहन है ये आपको बताना है। तो कौन सा फ्रेंड इसमें, सरसों यानी राई। Option number D is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ से इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बाएं से दाएं करके है ये। चलिए देखते हैं। लड़कियों की एक पंक्ति में, एक पंक्ति है कोई, यहाँ पर सॉल्व करने का मैं आपको शॉर्ट बता देता हूँ थोड़ा। मान लिया यही एक पंक्ति है, है ना। लड़कियों की एक पंक्ति में दिव्या बाएं से अठारहवें स्थान पर है, यानी इधर से अगर बात किया जाए तो दिव्या क्या अठारहवें स्थान पर है, है ना, तथा नम्रता दाएं से बारहवें स्थान पर है। यदि नम्रता को पांच स्थान दाएं प्रतिस्थापित किया जाए तब दिव्या की स्थिति नम्रता के तुरंत दाएं हो जाती है। तो पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं ये आपको बताना है। तो इसको आपको अच्छे से सॉल्व करना होगा। चलिए मैं आपको हिंट दे देता हूं आगे थोड़ा। तो नम्रता दाएं से बारहवें स्थान पर है। क्या कह रहा है, नम्रता दाएं से बारहवें स्थान पर है। अब हम मान लेते हैं बारहवें स्थान पर है, ये अठारहवें स्थान पर था तो बारहवें स्थान पर ले लेते हैं। नम्रता यहाँ पर हो गई, दाएं से बारहवें स्थान पर हो गई, है ना। अब ये कह रहा है स्थिति बदलने पर यदि नम्रता को पांच स्थान दाएं प्रस्थापित किया जाए, है ना, सभी उत्तर की दिशा में देख रहे हैं, इसको आप ध्यान दीजिएगा। तो नम्रता का दाएं क्या होगा, इस साइड होगा, है ना, आपका राइट हैंड साइड होगा। तो नम्रता मतलब एक मान लिया जाए, दो, तीन, चार और पांचवा, है ना, यही ना, नम्रता बाएं पे जा रही है ना। नम्रता को पांच स्थान दाएं पर स्थापित किया, प्रतिस्थापित किया जाए तो नम्रता यहाँ पर आ जा रही है, है ना, आ जा रही है। और ये ठीक, अब ये चीज आपको देखना मैं अच्छी तरीके से अब बता दे रहा हूं। यहां से देखिए, अब लाइन पर है और इधर से जो है अठारहवें स्थान पर कौन है, तो यहाँ से देख लेते हैं ना, ये हो गया लाइन एक, तो इधर से ये अठारहवें स्थान पर हैं, कौन? दिव्या, और ये बारहवें स्थान पर है इधर दाहिने से, है ना, इधर से। अब ये कह रहा है, क्या बोला था कि यदि नम्रता को पांच स्थान दाएं मतलब दाएं किया जाए तो नम्रता एक तो ये है ही, एक दो तीन चार पाँच, यही तो बोला है ना। नम्रता पांच स्थान जब दाएं प्रस्थापित होती है तब दिव्या की स्थिति नम्रता के तुरंत दाएं होती है। तो नम्रता अगर पांच स्थान यहाँ आई तभी तो दिव्या यहाँ पर तुरंत दाएं होगी, है ना, यही तो स्थिति होगा। नम्रता तुरंत जो है नम्रता के तुरंत दाएं हो जाती है। अब तो इस प्रकार पंक्ति में कुल कितने लड़कियां हैं ये आपको बताना है, है ना। तो इस प्रकार पंक्ति में कितने, अगर अठारह टोटल ये था ही, बाएं से अठारह था, अब प्लस बारह ये था, तो यानी पाँच एक छः एक सात, यानी इसकी नम्रता की स्थिति इधर से स्थिति पाँच ये यानी दो, तो बारह इधर से था इसका प्लस सात, है ना, अठारह प्लस बारह माइनस सात तो बचा पाँच, है ना। तो अठारह अठारह और माइनस बारह में से पाँच सात पाँच यानी पाँच प्लस पाँच, तो टोटल कितने बच्चे हो जाएंगे? ट्वेंटी थ्री। कितने? ट्वेंटी थ्री, है ना। Option number D is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग अब। सेवेंटी थ्री, यदि गुड इज ग्रेट मतलब सी पी एन वो होता है। अब देखिए सीधे मैं आपको बताता हूँ, तो गॉड, ही इज गॉड निम्नलिखित किसके द्वारा दर्शाया जाता है। तो पहले हमें ही का खोजना पड़ेगा कि यहाँ पर ही है नहीं है, यहाँ पर ही है नहीं है, यहाँ पर दे रखा है, है ना। तो चलिए अब ही इज का पहले ढूंढ लेते हैं, इज यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो B O C P D P, तो क्या हो सकता है, बी ओ हो सकता है या सी पी। तो इज और ग्रेट का क्या होता है, इज का क्या होगा, ग्रेट दे रखा है, यहाँ भी है, P E R C P दे रखा है, यानी आपका बी ओ है ना, बी ओ क्या होगा आपका इज का, बी ओ जो मिल गया वो आपका इज का है, और ही जो आपका हो जाएगा, ही आपका हो जाएगा great C P D Q हो जाएगा, तो क्या डी क्यू और बी पी, उसके बाद गॉड का क्या हो जाएगा, गॉड इज ग्रेट, और कहीं पे गॉड है नहीं, यानी गॉड का एन हो जाएगा, है ना, एन। तो D Q B P N, D Q B P N, तो कौन सा इसमें राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका,
पाँच छः बजे से जाओ।
बताइए। Option number D, D Q B O N, option number D is the right answer. चलिए सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है, यहाँ से देख सकते हैं।
कम कम बा।
यहाँ से आपको लुप्त संख्या ये ज्ञात करना है कि इस पैटर्न पे चल रहा है, ये आपको बताना है, है ना। तो इसको देख लीजिए थोड़ा, तो फिर इसको पैटर्न को सॉल्व करिए। अगर ना यही तुरंत वीडियो को पॉज कर लीजिए और सॉल्व कर लीजिए पहले, तब आगे बढ़िएगा। वीडियो को पॉज करिए, तुरंत सॉल्व करिए, तब इसको प्ले करिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। तो इसको अगर देखा जाए तो किस पैटर्न पर ये सॉल्व किया गया है फ्रेंड्स, किस पैटर्न पर सॉल्व किया गया है ये आपको देखना है। सिक्सटी नाइन, तो ऊपर वाली स्थिति तो आपकी ऐसी है, तो किस पैटर्न पर nine into nine plus seventy into three minus nine twenty six into three plus minus three अठहत्तर सेवन सिक्सटी नाइन तेरह प्लस ग्यारह। तो इस पैटर्न पर ये काम कर रहा है। यहाँ से देख सकते हैं आप लोग किस प्रकार से nine plus seventeen, nine plus seventeen into three है ना, तो इंटू थ्री और माइनस नाइन। तो इस समीकरण को अगर हम हल करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स इंटू थ्री है ना, twenty six into three minus nine. तो अगर इस प्रकार से किया जाए तो क्या होता है आपका सेवेंटी एट आ जाएगा माइनस नाइन, तो कितना आ रहा है सेवेंटी नाइन, सिक्सटी नाइन है ना। इस पैटर्न पर काम कर रहा है ये, मैंने आपको बता दिया ना किस प्रकार से, देख सकते हैं नाइन प्लस सेवनटीन है ना, देख सकते हैं आप, इंटू थ्री है ना माइनस नाइन। अब इस समीकरण को अगर आप पूरा सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा सिक्सटी नाइन है ना। उसी पैटर्न पर हम यहाँ से देख सकते हैं thirteen plus eleven okay into three okay minus ये थर्टीन, वहाँ पर नाइन था ना आगे वाली संख्या, तो यहाँ पर क्या थर्टीन हो गया। अब इस समीकरण को पूरा सॉल्व किया जाए तो फिफ्टी नाइन आ रहा है, है ना। अब इसको सॉल्व करने की ज़रूरत है आपको यहाँ पर, है ना। तो इसको समीकरण पहले बनाना पड़ेगा, तो क्या होगा ए प्लस थ्री है ना इंटू पहली संख्या इसमें दे नहीं गई है, इंटू थ्री है ना, क्या हो जाएगा इंटू थ्री माइनस हमें पता नहीं है क्या होगा इक्वल फोर्टी नाइन, यही ना। तो तेरह प्लस ए यानी पूरा समीकरण अगर बना जाएगा तो three plus A into thirty nine है ना, थर्टी नाइन माइनस ए, ये सॉल्व हुआ ना, और इक्वल देन फोर्टी नाइन, तो three plus A thirty nine, अगर बात कर लें थ्री ए थर्टी नाइन इधर आ जाएगा, बचेगा क्या two A, two A equal then ten है ना, तो ए बराबर इक्वल देन आपका टू फाइव, फाइव आना चाहिए है ना, क्या आना चाहिए फाइव। तो option number A is the right answer है ना, इस पैटर्न पर ये काम कर रहा है। चलिए अगला देख लेते हैं।
नीचे दी गई आकृति में त्रिभुज वर्ग और वृत्त क्रमशः क्रमशः त्रिभुज वर्ग और वृत्त क्रमशः क्या नगरवासी, परिश्रमी और शिक्षित व्यक्तियों को निरूपित करता है। एक से लेकर के आठ तक, सॉरी सात तक अंकित क्षेत्रों में से कौन सा है जो नगरवासी है, शिक्षित है, किंतु परिश्रम ना करने वाले को घोषित करता है, है ना। क्या था? त्रिभुज, नगरवासी और नगरवासी था, आयत क्या था आपका वो, ये था आपका क्या था, देखिए और सोचिए बताइए। यहाँ से मैं देख दिखा देता हूँ आपको एक बार पुनः। वर्ग और वृत्त, वर्ग क्या था आपका, वर्ग था परिश्रमी का, है ना। मैं आपको दिखा, ये परिश्रमी और ये आपका क्या, नगरवासी और ये शिक्षक। तो क्या पूछा गया है, जो नगरवासी यानी इसमें से शिक्षित है किंतु परिश्रम परिश्रमी ना हो, तो क्या होगा, यही होगा ना, परिश्रमी ना हो तो क्या हो जाएगा, फोर्थ। तो किसमें है यहाँ पर, option number C is the right answer. Okay, चलिए अगला देखते हैं। युवती को ओर देखते हुए एक पुरुष ने कहा कि इनके इकलौते भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, वह युवती इस पुरुष से कैसे संबंधित है। युवती की ओर देखते हुए एक पुरुष ने कहा, मान लीजिए ये पुरुष है, इसने कहा, युवती को क्या कहा, इनके इकलौते भाई यानी लड़की के इकलौते भाई। अब ये व्यक्ति कह रहा है, अब ध्यान दीजिएगा, ये व्यक्ति कह रहा है क्या, युवती के ओर देखते हुए, यानी युवती ये हो चुकी है, यही लिख लेते हैं, युवती हो चुकी, युवती का भाई का पुत्र, युवती के भाई का पुत्र, ये इनकी पत्नी होंगी, पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, है ना। इकलौते भाई का यानी लड़की के भाई का पुत्र जो है मेरी पत्नी का भाई है, क्या है, पुत्र जो है मेरी पत्नी का भाई है, यही तो बोल रहा है ना। अब पूरा इधर से दिखा देता हूं आपको करके सॉल्व, सीधा सीधा दे सकते हैं। क्या बोला, युवती को ओर देखते हुए पुरुष ने क्या बोला, इनके इकलौते भाई, है ना, ये युवती हो चुकी है। देखिए मैं जो ये वृत्त बना रहा हूँ ये जो है कहीं कहीं लेडीज को शो कर रहा है। ये युवती है, कहा इसका भाई, ठीक है ना, इसके भाई का पुत्र, है ना, इसके भाई का पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, यानी ये जो हो जाएगा पत्नी और ये पुरुष हो जाएगा, है ना, ये पुरुष हो जाएगा, मेरी पत्नी का भाई है, पुत्र मेरी पत्नी यानी इनकी पत्नी, ये भाई है। तो क्या पूछा जा रहा है, वह युवती इस पुरुष से कैसे संबंधित है। तो पुरुष यहाँ पर है, ये है, और युवती यहाँ पर है, तो क्या संबंध हो जाएगा, ये इनके क्या हुए, ये इन्हीं के हैं ना, ये इनके ससुर हुए और इनके ससुर की ये बहन है, तो क्या बोला जाएगा? ससुर की बहन। Option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, है ना? दी गई जो आकृति है इसमें कितने त्रिभुज हैं ये आपको बताना है। तो देख सकते हैं एक फलक वाले, दो फलक वाले, तीन फलक वाले, चार फलक वाले और छह फलक वाले, है ना। तीन त्रिभुजों को पूरा पूरा आप देख लीजिए पहले। तो एक फलक वाले देख लेते हैं हम लोग कितने हैं, छह हैं। कितने हैं? छह हैं। One two three four five six, तो सिक्स हो चुका है पहला। अब देख सकते हैं दो फलक वाले, है ना, दो फलक वाले, ओके। तो दो फलक वाले कितने हैं? फाइव है। उसके बाद तीन फलक वाले एक दो तीन, यानी तीन फलक वाले कितने हैं? दो हैं। और चार फलक वाला एक है, उसके बाद छः फलक वाला भी एक है, यानी टोटल फिफ्टीन, छः पाँच ग्यारह तीन ग्यारह चार पंद्रह, तो कितना? पंद्रह। Option number D is the right answer, है ना, D is the right answer. चलिए अगला देख लेते हैं। ए और बी जड के बच्चे हैं। ए और बी अब पुरुष है, महिला है, जो है क्या है, पुत्र पुत्री ने बच्चे हैं उनके, जड के बच्चे हैं। ए और बी जड या लेडीज है या पुरुष है, इस भी नहीं कंफर्म है। ए और बी जड के बच्चे हैं, जड पिता है ए का, चलिए कंफर्म हो गया, जड पिता है यानी इनकी पत्नी भी होंगी तभी तो पिता होंगे, है ना। जड का पिता ए है लेकिन ए पुत्र नहीं है, यानी क्या है, पुत्री है जड का। जड तथा ए के बीच क्या संबंध है? अब जड तथा ए के बीच क्या संबंध होगा? जड क्या होगा? पिता होगा और ए पुत्री होगी, यही तो कंडीशन होगा ना। ए और बी जट के बच्चे हैं, जड पिता है ए का लेकिन ए पुत्र नहीं है जड का, यानी पुत्री है, तो क्या इसमें राइट होगा? स्पष्ट दिख रहा हो क्या? बेटी है ना, बेटा नहीं है तो बेटी होगा ना, ऑप्शन नंबर सी। पिता नहीं दे रखा है तो ये बेटी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, है ना, इसको देख लिया जाता है। मैं दक्षिण की ओर मुंह करके खड़ा हूं। दक्षिण की ओर मतलब इधर मुंह करके खड़ा है ये, ये क्या होता है? पूरब होता है, ये उत्तर और ये पश्चिम। मैं दक्षिण की ओर मुंह करके खड़ा हूं। अब मैं 135 डिग्री वामा वामावर्त मुड़ जाता हूं। 135 जो है क्या वामा मुड़ जाता हूं।
ये 90, ये 35 मुड़ जाता हूँ, इधर मुड़ जाता है, है ना। अब मैं ठीक पीछे मुड़ जाता हूँ, यानी इधर मुड़ जाता है वो, है ना, ये इस साइड इधर मुड़ जाता है, पीछे मुड़ जाता हूँ। अब मैं दाईं ओर 45 डिग्री मुड़ता हूँ, 45 मतलब ये किस पे मुड़ रहा है, इधर आपका इस पे मुड़ जा रहा है, है ना, 45 डिग्री इस पे मुड़ गया, है ना। अब आगे क्या कह रहा है, अब मैं किस दिशा की ओर देख रहा हूँ, तो सीधा सीधा आपको लग रहा होगा कौन सा, उत्तर पश्चिम की तरफ है ना। तो पूरा अगर देख ले किस तरफ देख रहा है, ये ऑप्शन नंबर बताइए किस तरफ होगा, पश्चिम, यानी इधर देख रहा है तो क्या पश्चिम, तो option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी? कौन सी उत्तर, एक दो तीन, तो कौन सा पूरा करेगा फ्रेंड, कौन सा, one two three, one two three, ये आकृति आपकी बीच वाली गैप है, यहाँ से गैप है, कौन सी आकृति पूरा करेगी, शट के हैं, क्या होगा आप इसमें आपका ऑप्शन ए, यही होगा आपका राइट आंसर। देख सकते हैं यहाँ से इसको शट के इधर से आ जाएगा, तो option number A is the right answer. नहीं आ रहा है तो वीडियो को यही पॉज करके उसके बाद आगे बढ़िएगा, मैं जैसे बता रहा हूँ चीज़ें नहीं समझ में आ रही है। अब यहाँ गणितीय ऑपरेटर देख सकते हैं, प्लस का अर्थ भागा और गुणे का अर्थ माइनस और भागा का अर्थ गुणा, तो इसका सॉल्व करके आपको बताना है। चलिए 81 प्लस थ्री है ना, तो प्लस का अर्थ क्या है, भागे का, इंटू का क्या अर्थ है माइनस सिक्स, और भागे का अर्थ क्या है, यहाँ दिया रखा था ना, गुणा पंद्रह, और प्लस का अर्थ क्या, भागा तीन। तो पहले हम भाग सॉल्व करें, तीन पाँचे पंद्रह, तीन दूना छः, तीन सात इक्कीस, यानी सत्ताईस, तो छः पाँच ये तीस, तो सत्ताईस माइनस तीस करोगे, है ना, तो सत्ताईस माइनस जब तीस करोगे तो माइनस कितना आ जाएगा, three. Option number A is the right answer, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, माचिस की अधिकतम तिलियों को रखकर विभिन्न आकृति बनाई जाती है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिकतम तिलियों से नहीं बनाई जाती है? तो कौन सा एक नहीं बनाई जाती है ये आपको बताना है, 82 नंबर का, कौन सी ये है ना, है ना कि इस आकृति को बनाने के लिए जहां आठ तिलियों की आवश्यकता होती है, वहीं अन्य आकृतियों को बनाने को नौ तिलियों की जरूरत है, है ना। एक जो भिन्न है यही है, आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक नौ, है ना। तो सभी को नौ यहाँ भी देख सकते हैं आप, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सब में नौ, यहाँ पर जो है आठ ही। चलिए अगला क्वेश्चन, रवि सप्ताह में हर दिन 350 मीटर और रविवार के दिन 500 मीटर दौड़ता है, यानी रविवार के दिन 150 मीटर ज़्यादा दौड़ता है। अगर सप्ताह सोमवार से प्रारंभ होता है तो दो सप्ताह में रवि कितने किलोमीटर दौड़ेगा, है ना? तो कितने किलोमीटर दौड़ेगा दो सप्ताह में मित्रों, देख सकते हैं आप कितने दिन दौड़ेगा। बहुत ही सिंपल, दो सप्ताह दौड़ेगा, टू तीन सौ पचास इंटू छः, तीन सौ पचास इंटू छः, छः दिन मैं इसके लिए रख रहा हूँ कि कुछ छः दिन, एक दिन आपका पाँच सौ मीटर जाता है तो यहाँ टू कर दिया हूँ, तो ये इसका कवर ये आप देखते हैं प्लस प्लस ही पाँच सौ रविवार एक ही दिन। तो इसको पूरा सॉल्व जब आप करेंगे तो कितना आ जाएगा, छब्बीस दूना बावन सौ मीटर, कितना बावन सौ मीटर, यानी फाइव पॉइंट टू इसमें दे रखा होगा। Option number C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 84 नंबर आ चुका है स्क्रीन पर। यहाँ से दी गई प्रश्न आकृति का सही दर्पण दर्पण प्रतिबिंब, शीशे का जो है प्रश्न आकृति का, ये आपको बताना है। इसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा ये आपको बताना है। तो क्या होगा, यही होगा ऑप्शन नंबर डी, है ना। अगला क्वेश्चन, भामिन का जन्मदिन सोमवार उनतीस मई को है। यदि रचित का जन्म सत्रह नवंबर को हुआ था तो उसी वर्ष रचित का जन्मदिन सप्ताह के किस दिन होगा, है ना। तो देख सकते हैं इस प्रकार से इसको सॉल्व करिए। उनतीस मई को रचित का है और सत्रह नवंबर को भाविन का जन्मदिन उनतीस मई से है, है ना, और रचित का जन्मदिन सत्रह नवंबर तक। तो तथा दोनों का जो अगर हम बात कर लिया जाए तो उनतीस पूरा देख सकते हैं इन बीचों का अंतर, तो उनतीस मई को दो दिन बच रहा है। उसके बाद मई के बाद जून तीस का होता है महीना ना, फिर अगस्त सॉरी जुलाई इकतीस का, फिर अगस्त भी इकतीस का, और सितंबर तीस का, फिर प्लस अक्टूबर जो आपका क्या इकतीस का, और सत्रह सॉरी सितंबर आपका तीस का, अक्टूबर इकतीस का, उसके बाद सत्रह दिन नंबर पूछा सत्रह नवंबर को। अब टोटल दिनों को ऐड कर दिया जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका वन सेवेंटी टू, कितना वन सेवेंटी टू। अब इसको जो है आप सेवन डेज होता है ना एक वीक में, यहाँ से डिवाइड कर दीजिए, क्या हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, सॉरी ट्वेंटी फोर है ना, सात दूना चौदह है ना, सात दूना चौदह बचा कितना कितना हुआ? ट्वेंटी फोर और चार दिन, यही तो हुआ। इस प्रकार से one seventy two sorry divide by seven कितना? ट्वेंटी फोर और शेषफल चार बचा, है ना? यही तो हो रहा है ना। तो अब रचित के जन्मदिन सत्रह नवंबर को आने वाला दिन होगा, तो सोमवार से चार दिन आगे, है ना? सोमवार से चार दिन आगे, यही तो होगा ना क्वेश्चन का जवाब। उसका सोमवार को था तो सोमवार से चार दिन आगे, मंगल, बुध, बीफे और शुक्र, तो राइट आंसर शुक्रवार, है ना। अगला क्वेश्चन, एक कोचिंग क्लास में यल एम एन ओ चार शिक्षक हैं, हर शिक्षक एक अलग अलग विषय पढ़ाता है और विषय टोटल कितने हैं? चार हैं। कौन कौन से? गणित, अंग्रेजी, तर्कशास्त्र व सामान्य अध्ययन। यल व यम अंग्रेजी और तर्कशास्त्र नहीं पढ़ाते हैं। यल और यम जो है अंग्रेजी और तर्कशास्त्र नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है। यम और यन समान अध्ययन नहीं पढ़ाते हैं, वो अंग्रेजी नहीं पढ़ाता है, वो जो है अंग्रेजी नहीं पढ़ाता है। चलिए अब देख लेते हैं इसको। अब इसको किस प्रकार से सॉल्व किया जाएगा, आपको करना क्या है, यहाँ पर क्या लिखना आपको, शिक्षक का नाम नीचे क्या यल यम एन ओ, रुक जाइए थोड़ा इस तरीके से कर देता। शिक्षक का नाम यल यम एन ओ, ये शिक्षक हो चुके हैं। अब यहाँ से आपको जितने भी सब्जेक्ट हैं उनका लिख लेना है, है ना। चार है ना, कौन कौन से, गणित, ठीक है ना, गणित के बाद क्या था, अंग्रेजी, है ना, यहाँ पर अंग्रेजी आ गया, इंग्लिश, उसके बाद तर्कशास्त्र, उसके बाद सामान्य अध्ययन, है ना। अब इस प्रकार से इसको सॉल्व करिए। यल क्या नहीं पढ़ाता है, यल व यम अंग्रेजी और तर्कशास्त्र नहीं पढ़ाते हैं ये दोनों, है ना। यल और यम तो मतलब यल जो है आपका अंग्रेजी और तर्कशास्त्र नहीं पढ़ाता है, है ना, यही तो दे रखा है। यल व यम अंग्रेजी तर्कशास्त्र नहीं पढ़ाते, यम व यन समान अध्ययन नहीं पढ़ाते, वो अंग्रेजी नहीं पढ़ाता, तो अंग्रेजी कौन पढ़ाता है। तो इसको अगर पूरा सॉल्व करके इस प्रकार से देखेंगे आप, जिस पे जिसे बोला उस पर टिक मारते चलिएगा, तो अंग्रेजी तो पूरा सॉल्यूशन इसका क्या होगा, यन जो है अंग्रेजी पढ़ाता है ना, यन क्या पढ़ाता है, अंग्रेजी ही पढ़ाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भिन्न चित्र की पहचान करिए। तो भिन्न चित्र इसमें क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, दो नंबर, है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राखी की सगाई दस वर्ष पहले हुई थी और राखी की वर्तमान आयु उसकी सगाई के समय की आयु का पाँच बटा तीन है। यदि राखी की माँ की वर्तमान आयु उसकी वर्तमान आयु की दोगुनी है तो राखी की सगाई के समय उसकी माँ की आयु वर्षों में क्या थी? क्वेश्चन मैं आपके समक्ष रख दिया हूँ, सॉल्व कर लीजिएगा। मैं इसका आंसर डायरेक्ट आपको बता दे रहा हूँ। डायरेक्ट इसका आंसर जो आपका होगा 88 का, वो आपका आंसर होगा 50 वर्ष। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या का चयन कीजिए। प्रश्न चिन्ह पर संख्या आने वाली, तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से सॉल्व किया जा रहा है। छः पाँच तीस, सात चौक अट्ठाईस, यानी छः पाँच ग्यारह, सात चार ग्यारह। देख सकते हैं छः पाँच ग्यारह, यानी ग्यारह माइनस ग्यारह इंटू ज़ीरो, सात छः चौदह, आठ चार, सात छः चौदह माइनस आठ चार बारह, तो तेरह बारह माइनस यहाँ पर एक आ जा रहा है, ये ना दोनों का, ये जब ऐड करके इसके बाद से जो इसके माइनस करने का शेष आ रहा है वही लिखा जा रहा है, तो यहाँ भी वही होगा, ग्यारह दुई तेरह और माइनस दो, तो कितना ग्यारह आ जाएगा ऑप्शन में, तो ग्यारह नंबर सही, ऑप्शन नंबर सीधा सही। अब लास्ट क्वेश्चन जो है आपका समान बुद्धि से, लक्ष्मण मेरे घर से दस किलोमीटर पश्चिम की ओर गया, फिर बाएँ मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर चला, बाद में पूरब की ओर गया। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसको सॉल्व कर लीजिए, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, इसका भी राइट आंसर होगा क्या, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these होगा, समझ रहे हैं ना। ओडी बराबर क्या आ जाएगा, ये आएगा आपका फाइव अंडर रूट दस किलोमीटर। तो ये पूरा जो है समान बुद्धि का था क्वेश्चन, थोड़ा समान बुद्धि में समय ज़्यादा लगा होगा मित्रों, है ना, इसको थोड़ा सॉल्व करने में टाइम लग गया है। तो चलिए अब हम सामान्य अध्ययन शुरू करते हैं, सामान्य अध्ययन से देख लेते हैं क्वेश्चन। आपका लास्ट सेक्शन आ चुका है सामान्य जानकारी के संबंध में। तो सामान्य जानकारी से जो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, है ना, कि महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने थे। तो गांधी जी ने कब किया था, वर्ष 1924 में, फैजपुर, आपको पता होना चाहिए, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता कब हुआ? भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता कब हुआ? तो कब? उन्नीस सौ छाछठ में। कब? उन्नीस सौ छाछठ में। Option number is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संसार में सबसे अधिक तीव्रता से काटता है, है ना, कौन सा सबसे अधिक तीव्रता से काटता है संसार में, ये आपको बताना है। कौन सा? पनामा की दीमक। क्या? पनामा की दीमक, है ना। चलिए अगला question, golden pen of freedom पुरस्कार किससे संबंधित है? गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? किससे? पत्रकारिता से, है ना, पत्रकारिता से। अगला क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम स्थित है। कहाँ पर स्थित है लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम? आंध्र प्रदेश की राजधानी Hyderabad. Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन, भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो कौन थे? सरदार पटेल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पुर्तगाली उपनिवेश नहीं था? कहाँ पर, किस जगह पर पुर्तगालियों ने उपनिवेश नहीं किया था? तो कहाँ पर नहीं किया था फ्रेंड्स? मछलीपट्टनम। बाकी बम्बई, हुगली, चोल तीनों जगह पर उपनिवेश हुआ था, है ना? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, प्राचीनतम वेद कौन सा है? वेद चार है, आपको पता होना चाहिए, तो प्राचीनतम ऋग्वेद है, है ना? अगला क्वेश्चन, 2011 जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता प्रतिशत है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता परसेंट कितना है? तो कितना है पुरुष साक्षरता मित्रों? सतहत्तर दशमलव जीरो तीन। अगला क्वेश्चन, रोम का पूरा नाम होगा तो क्या? Read only memory. Option number C right answer. अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में तैयार किए गए प्रोग्रामों के समूह को हम लोग क्या बोलते हैं? तो क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर। अगला क्वेश्चन है, संविधान द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो कितने? तीन सौ पाँच, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां, यानी option number C is the right answer. चलिए, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है? तो किसमें निहित है? अनुच्छेद एक में, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, अर्जेंटीना के राष्ट्रपति का क्या नाम है जिनके साथ फरवरी 2019 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 समझौते किए हैं? तो अर्जेंटीना के प्रधानमंत्री का क्या नाम है यह आपको बताना है। क्या, क्या नाम है? मॉरिसियो मैक्री, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग अब। यहाँ से 105 यानी 105 नंबर क्वेश्चन आ रहा है सेशन का। यहाँ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2019 में किस स्थान पर डीजल से बिजली में परिवर्तित पहले इंजन को झंडी दिखाकर रवाना किया? तो कहाँ से किया गया था वो? प्रधानमंत्री अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी से किया था। Option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया था? तो उत्तर प्रदेश में उर्दू को राजभाषा दूसरी उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। कब? उन्नीस सौ नवासी में, है ना। अगला क्वेश्चन, हिंदी के किस विख्यात आलोचक और साहित्यकार का 19 फरवरी 2019 को दिल्ली में निधन हो गया? तो किसका निधन हो गया था?
Namvar Singh. Option number B, Namvar Singh. अगला क्वेश्चन, इसमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो पहला ही सुमेलित नहीं है, कावेरी नदी मैसूर पठार का नहीं है, बाकी ताप्ती, बैतूल, सोन नदी, गोदावरी, त्र्यंबक ये सब सही है। Option number A is the right. अगला क्वेश्चन, खिलजी वंश का शासन काल था, ये संतनत काल से संबंधित है। तो पहले कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था शासक ना, है गुलाम वंश। तो खिलजी वंश उसके बाद आया तो कब? 1290 से 1320 के बीच में था। ऑप्शन नंबर बी राइट। अगला क्वेश्चन है, हवा में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रधान रूप में विद्यमान है? तो कौन सी? नाइट्रोजन, लगभग अठहत्तर परसेंट ना। अगला क्वेश्चन, सोन नदी का उद्गम स्थान है। तो सोम नदी का उद्गम स्थान क्या है? अमरकंटक की पहाड़ियां। Option number B is the right answer, यानी राजस्थान से। सॉरी, अमरकंटक की पहाड़ियां ये शायद महाराष्ट्र या छत्तीसगढ़ में है, इसको कंफर्म कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस किस दिन मनाया जाता है? एक मई को। भारत में पहले एशियाई खेलों का आयोजन किया गया था, तो किस वर्ष किया गया था खेल का आयोजन? सन उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन है, एन एच सैंतालीस ए जो कोंडनूर से प्रारंभ होता है, भारत में सबसे छोटा राजमार्ग है, इसकी लंबाई कितनी किलोमीटर है? तो कितनी किलोमीटर है? मात्र छः किलोमीटर। कितना? छः किलोमीटर। नेशनल हाईवे सैंतालीस ए और सबसे बड़ा जो नेशनल हाईवे सबसे लंबी दूरी तक का है वो क्या है? नेशनल हाईवे क्या था? सेवन था। अब उसका नाम क्या हो चुका है? नेशनल हाईवे फोर्टी फोर यानी एच फोर्टी फोर। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बोलने की स्वतंत्रता तथा अभिव्यक्ति के आधार की प्रत्याभूत करता है? तो कौन सा अनुच्छेद है वो? अनुच्छेद उन्नीस, है ना। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ पैंसठ में भारत भारत पाकिस्तान युद्ध के बीच भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे मित्रों? लाल बहादुर शास्त्री जी, है ना। अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर? मुंबई में। Option number B the right answer. अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद भारत की एनएससी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो भारत राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद भारत का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स? मुंबई में, है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सिखों के तीसरे गुरु थे। सिखों के सिखों के तीसरे गुरु थे तो कौन थे? प्रथम गुरु आपको पता होना चाहिए कौन से थे? गुरु नानक देव, है ना? तो तीसरे गुरु क्या थे, कौन थे, ये आपको बताना है। तो कौन थे? गुरु अमरदास, है ना? गुरु अमरदास। अगला क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने वर्ष 2018 का दिल्ली का सबसे अच्छा पुलिस स्टेशन किसे घोषित किया है? कौन से थाने को जो है सबसे अच्छा पुलिस स्टेशन घोषित किया गया है दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा? तो कौन सा है वो? कश्मीरी गेट पुलिस स्टेशन को। कौन? कश्मीरी गेट पुलिस स्टेशन को। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? है ना, भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? तो कौन सा है वो? मरीन समुद्र तट। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस प्रदेश में वन्य जीव अभयारण्य के डब्ल्यू एस स्थित है? केन वन्यजीव अभयारण्य कहाँ पर है ये? केन वन्यजीव अभयारण्य कहाँ पर है भारत में? ये आपको बताना कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेवक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? भारतीय सेवक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? किसने? गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बैजनाथ मिश्रा बैजू बावरा एक थे, ब्लैंक है, क्या थे ये? क्या थे बैजू बावरा? ध्रुपद संगीतकार थे। क्या? ध्रुपद सिंगार संगीतकार थे। अगला क्वेश्चन, टीपू सुल्तान इस क्षेत्र के शासक थे, कहाँ के? मैसूर के टीपू सुल्तान। इनके पिता का क्या नाम था? हैदर, है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थान भारतीय भूभाग में नहीं है? ब्रह्मपुत्र का, ये तिब्बत में है, है ना। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने अवैध विदेशियों को चिन्हित करने के लिए विधेयक पारित किया है? तो किस राज्य ने? मिजोरम ने। मिजोरम राज्य ने अवैध विदेशियों को चिन्हित करने के लिए एक विधेयक पारित किया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का धर्म धार्मिक जो है प्रसिद्ध तीर्थ है, क्या है? कौशाम्बी, इलाहाबाद के पास, प्रयागराज के पास। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया के सबसे तेज कंप्यूटर का निर्माण किया है? तो हाल ही में किस देश ने सबसे तेज कंप्यूटर का निर्माण किया है? जापान ने। 129 का सी नंबर। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा यानी असेंबली में जीएसटी कानून पारित करने वाला प्रथम राज्य कौन था? तो कौन था? आसाम था, है ना, असम था ना। और सबसे अंतिम कौन था? जम्मू और कश्मीर।
अच्छा, इस समय वर्तमान में जो है कितने जो है स्टेट है और यूनिटी मतलब केंद्र शासित प्रदेश हैं, कितने हैं फ्रेंड्स? 28 क्या है स्टेट है इस समय, और सेवन पहले थे, टू अब नाइन, यानी नाइन क्या है केंद्र शासित प्रदेश है। तो टोटल कितने हो चुके हैं? थर्टी सेवन, है ना, इसको भी ध्यान में रखते चलिए। तो ये पूरे पूरे क्वेश्चन थे मित्रों, वन थर्टी क्वेश्चन आपको लोगों के लिए, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट है, और आप एग्जाम में जाने से पहले इन सब क्वेश्चनों को जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। इसी पैटर्न पर मैं नहीं कहता हूँ सेम क्वेश्चन आने वाले हैं, लेकिन इस पैटर्न पे अगर आप इसको पूरा पूरा सॉल्व कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप में एक कॉन्फिडेंस जो है आ जाएगा। तो निश्चित तौर पर इस वीडियो को सा-, जरूर सॉल्व करिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो या फिर वीडियो में कोई कमी हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दीजिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम प्रत्येक जगह पर, है ना। तो ये हमारे अब जूनियर असिस्टेंट के लिए पूरी एकदम से लास्ट सीरीज थे। अब जूनियर असिस्टेंट एग्जाम के लिए मैं आपके लिए कोई वीडियो आपको प्रोवाइड नहीं करूंगा, मात्र आपके पास जो है कुछ दिन बचे हैं, अब इस बीच में आप अपना पढ़िए, जो भी आप चीज़ें समझाई गई हैं, बताई गई हैं, उन चीज़ों को ध्यान देखिए, और जो भी चीज़ें आपके समझ में आए उसको भी आप पढ़ सकते हैं, है ना। पढ़िए आराम से। और बाकी हमारा जो है अब Rahul WiFi Study channel का यहीं पर जो है सभी जो है प्रैक्टिस सेट अब द एंड किए जाते हैं जूनियर असिस्टेंट 2019 एग्जाम के लिए, है ना। तो ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।